नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel turning point में। आज की इस वीडियो में मैं आपको pen tool के थ्रू cartoon effect देना सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप pen tool का यूज़ करके अपनी फ़ोटो को एक कार्टूनिस्ट मतलब cartoon effect दे सकते हैं। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आप देख रहे होंगे cartoon effect देने के लिए मैंने यहाँ पे एक मॉडल की फ़ोटो ले रखी है। अगर आपको भी कुछ ऐसी फ़ोटोज़ डाउनलोड करनी है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके सिंपल इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब cartoon effect देने के लिए सबसे पहले मेरे को एक न्यू लेयर क्रिएट करनी पड़ेगी जो मेरी मॉडल है उसके ऊपर। अब मैं इसका नेम दे देता हूँ आउटलाइन। आप जो भी नई लेयर बनाएं उसका नाम दे ज़रूर दीजिएगा, वरना आप बाद में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। इसके बाद मैं अपना pen tool यूज़ करूँगा। इसके लिए हमें जो यहाँ पे हेयर है इसकी आउटलाइन बनानी है। अब अगर आपको pen tool का यूज़ करना नहीं आता है तो आपको यूट्यूब पे काफ़ी वीडियोस मिल जाएंगी, आप सिंपली वहाँ से जाके देख सकते हैं। अगर आपको pen tool का यूज़ सीखना है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर एक न्यू वीडियो बना दूंगा। बाकी मैं इस वीडियो में आपको थोड़ा सा एक आइडिया दे देता हूँ कि pen tool किस तरीके से काम करता है। जैसे आप देख रहे होंगे कि मेरे को यहाँ से सिलेक्शन स्टार्ट करना है तो मैं सिंपली यहाँ पे एक क्लिक करूँगा, उसके बाद एक क्लिक यहाँ पे करूँगा, बट जो माउस है उसे रिलीज़ नहीं करूँगा और सिंपली जो माउस है उसे थोड़ा सा मैं ड्रैग करूँगा इस तरीके से, ताकि ये कर्व में आ सके। ये देखिए इस तरीके से। इसके बाद मैं सिंपली इसे यहाँ क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ करके थोड़ा सा ड्रैग करूँगा इसके हिसाब से। आप इसकी जितनी प्रैक्टिस करेंगे आप उतनी अच्छी तरीके से कर पाएंगे। अब देखिए जैसे मेरे को सिंपली यहाँ करना है तो मैं इसे इस तरीके से ड्रैग करूँगा ताकि मैं सिलेक्शन परफेक्ट कर सकूँ। चलिए मैं आपको इसका सिलेक्शन कंप्लीट करके दिखाता हूँ जल्दी से, क्योंकि वरना अगर ऐसा नहीं किया तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, क्योंकि ये थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है।
तो यहाँ पे जो हमारा हेयर का सिलेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आप देख रहे होंगे कि मैं जो सिलेक्शन है वो यहाँ से ना ले जाकर यहाँ से लेके गया। इसका यह फ़ायदा हुआ कि यहाँ पे हेयर का सिलेक्शन भी हो गया और ऑटोमेटिकली जो फेस है उसका भी सिलेक्शन हो गया है। सिलेक्शन कंप्लीट होने के बाद हमें यहाँ पे अपना ब्रश टूल लेना है और जो इसका साइज़ है वो अराउंड नाइन नाइन पे रखना है और जो हार्डनेस है वो all over sorry all over hundred percent पे रखनी है। और इसके बाद यहाँ पे फोरग्राउंड में ब्लैक कलर रखना है और वापसी से अपना pen tool सिलेक्ट करना है और यहाँ पे राइट क्लिक करके सिलेक्शन के अंदर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है स्ट्रोक पाथ का, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। सिमुलेट प्रेशर को आपको ऑफ करके रखना है, इस पर चेक हो तो अनचेक कर लीजिएगा और उसके बाद ओके पे क्लिक कीजिएगा। और याद रखिएगा जो आपकी आपने न्यू लेयर बनाई थी वही वाली एक्टिवेट हो आउटलाइन वाली, और सिंपली ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। देखिए और ऑटोमेटिकली जो आउटलाइन है वो कंप्लीट हो चुकी है, बन चुकी है। अब इसके बाद हम जो अंदर का पार्ट है इसका सिलेक्शन बनाएंगे। इसके लिए हम फिर से जूम कर लेते हैं और जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे, आप यहाँ का जो सिलेक्शन है हमें ये कंप्लीट करना है। तो मैं सिंपली एक क्लिक यहाँ पे करूँगा, एक क्लिक यहाँ पे, थोड़ा सा ड्रैग करूँगा, ऑल्ट दबा के इस पे जो ये बीच का पार्ट है, बीच में जो डॉट है इस पे क्लिक करूँगा तो ये यहाँ से ऑफ हो जाएगा, हैंडल जो है इसका वो ऑफ हो जाएगा। उसके बाद फिर वही अब आप देख रहे होंगे कि मैंने जो पाथ है वो क्लोज नहीं किया है, बट आप फिर भी अगर करेंगे, जैसे इस पर राइट क्लिक करके अगर स्ट्रोक पाथ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके पे प्रेस करूँ तो ये देखेंगे आप जो स्ट्रोक है वो इसमें भी आ जाएगा। देखिए इस तरीके से, बट हमने अभी इसे ठीक करना है तो मैं सिंपली बैक करूँगा और यहाँ से जो स्ट्रोक का साइज़ है वो थोड़ा सा छोटा कर लूँ, अराउंड फोर और थ्री, आई थिंक फोर सही है। वापस से अपना ब्रश टूल लूँगा, और सॉरी pen tool लूँगा और यहाँ पे राइट क्लिक करके स्ट्रोक पाथ एंड ओके पे क्लिक और सिंपली एंटर पर प्रेस कर दूंगा। देखिए यहाँ पे आउटलाइन इसकी भी कंप्लीट हो गई है। आप अपनी फ़ोटो के हिसाब से इसका जो आउटलाइन है आप जितनी मोटी रखना चाहते हो उस हिसाब से रख सकते हैं। अब मैं जल्दी जल्दी से आपको जो ये बाकी का सिलेक्शन है वो कंप्लीट करके दिखाता हूँ।
तो हमारा जितना भी हार्ड वर्क है वो कंप्लीट हो चुका है। रियली uh, जितना भी हार्ड वर्क है वो अब कंप्लीट हो चुका है। अब हमें कोई सिलेक्शन वो नहीं करना है, पाथ वगैरह जो सिलेक्शन वगैरह pen tool से। इसके बाद हमने एक न्यू लेयर बनानी है। अगर मैं आपको आउटलाइन दिखाऊं कि किस तरीके की लग रही है तो मैं एक न्यू लेयर बनाता हूँ। paint bucket टू यूज़ करूँगा अपना और बैकग्राउंड में वाइट कलर रखूँगा और simply alt plus back space दबा के इसे फिल कर दूँगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिखेगी। ये आउटलाइन हमारी जो है वो कुछ इस तरीके की है। अब इसके बाद मैं इसे ऑफ कर लेता हूँ। अब इसके बाद आ, हमने आउटलाइन वाली जो लेयर है इस पर क्लिक करना है और एक न्यू लेयर बनानी है। अब हमने जो यहाँ पे हेयर है उसका सिलेक्शन बनाना है। डरिए मत, हमने अब pen tool यूज़ नहीं करना है। मैं पहले इसे नेम दे देता हूँ। याद रखिए आप भी जो भी नई लेयर बनाएं आप उसका नाम दे दें। जैसे मैंने हेयर कलर हेयर दे दिया। इसके बाद मैं अपनी आउटलाइन वाली जो लेयर है उसे सिलेक्ट करूँगा। यहाँ से मैजिक वॉन्ड टूल यूज़ सिलेक्ट करूँगा और सिंपली इस पर क्लिक करूँगा। तो ये देखिए कितना ईजिली हमारा सिलेक्शन बन गया। इसके बाद मैं वापसी अपनी हेयर वाली लेयर पे आऊँगा। जो आप कलर फिल करेंगे वो जो न्यू लेयर क्रिएट करें आप उसी पे करिएगा, आउटलाइन वाली पे ना करिएगा। हेयर वाली लेयर को चूज़ करेंगे। इसके बाद मैं सिंपली यहाँ पे अपने सिलेक्ट में जाऊँगा। सिलेक्ट में यहाँ पे मेरे को एक ऑप्शन मिल जाता है मॉडिफाई। मॉडिफाई में आपको यहाँ पे एक एक्सपेंड का ऑप्शन मिल रहा होगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सपेंड इसे टू पिक्सल पे ही करके रखना है। अगर वन है तो वन और टू आप कर सकते हैं। सेफ साइड अगर टू कर लीजिएगा तो बेटर है। तो सिंपली ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद मैं अपना paint bucket tool लूँगा और ऑल्ट दबा के एक कलर ले लूँगा हेयर का, जो सबसे ब्राइट कलर हो आप वो ले लीजिएगा। लाइक आई थिंक मैं ये वाला कलर ले लूँगा। इसके बाद मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूँगा। ये देखिए ये फिल हो गया है। इसके बाद मैं सिलेक्ट में जाऊँगा और डीसेलेक्ट करूँगा। इसी तरीके से मैं एक और न्यू लेयर बनाऊँगा और उसे नाम दे दूँगा स्किन।
फिर मैं अपनी आउटलाइन वाली जो लेयर है उस पर क्लिक करूँगा, मैजिक वॉन्ड टूल लूँगा और सिंपली यहाँ पे क्लिक करूँगा। अब आप देख रहे होंगे इसने खाली फेस फेस का लिया है सिलेक्शन और मुझे नेक का भी चाहिए, तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करूँगा और ये इसका भी सिलेक्शन ले लेगा। इसके बाद आ, मैं यहाँ पे अपना paint bucket tool लूँगा, फिर से वही कलर का सैंपल लूँगा ऑल्ट दबा के, और जो सबसे ब्राइट टोन है उसका सिलेक्शन ले लेंगे हम। आई थिंक ये बेटर है। और इसके बाद सिंपली इस पर कलर फिल कर दूँगा इस तरीके से। इसके बाद सिलेक्ट में जाएंगे, फिर से डीसेलेक्ट करेंगे और अब मैं न्यू लेयर बना लेता हूँ यहाँ पे एक और, इसका नाम देंगे हम लिप्स। उप्स, मेरे से देखिए एक गलती हो गई, मैंने आउटलाइन में ही फिल कर दिया कलर, तो मैं सिंपली बैक स्पेस दबाऊंगा। ये हो गया। मैं अपनी स्किन वाली टोन लूँगा और उसके बाद कलर फिल करूँगा इस तरीके से। उसके बाद मैं एक न्यू लेयर क्रिएट करूँगा लिप्स की, L I P S lips. इसके बाद आउटलाइन वाली लेयर सेलेक्ट करूँगा, मैजिक वॉन्ड टूल लूँगा और सिंपली लिप्स पे क्लिक करूँगा इस तरीके से। पहले सॉरी जो हमने सिलेक्शन बनाया उसे डीसेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम लिप्स पे क्लिक करेंगे तो देखिए इसने सिलेक्शन बना लिया। इसके बाद लिप्स वाली लेयर पे क्लिक करेंगे और paint bucket tool और सिंपली फिल कर देंगे, देखिए इस तरीके से। अब आपको समझ में आ रहा होगा आ, मैंने क्यों बोला था कि आप जो लेयर है उनके नाम दे दीजिएगा, वरना ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है। अब इसके बाद हम आईब्रो का करेंगे, आ, वही न्यू लेयर क्रिएट करेंगे, ई वाई ई। प्लीज़ अगर इसमें कुछ गलती हो जाए स्पेलिंग में तो ज़्यादा बुरा मत मानिएगा, वैसे भी मैं इंग्लिश में क्योंकि बहुत बुरा हूँ। तो चलिए एक काम करता हूँ, मैं आपको जल्दी से फिल करके दिखाता हूँ सब पे ये किस तरीके से दिखेगी। तो यहाँ पे तो यहाँ पे हमारे जो कलर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, हमने पूरे उस पर कलर कर दिया। सॉरी, पूरे उस पर नहीं करा, अभी कुछ बाकी है और वो है हमारे मैडम जी के दांत। तो हम इसे जल्दी से फिल कर देते हैं। सिंपली लेयर गए, सिलेक्शन करेंगे आउटलाइन लेयर और सिंपली ये हो गया, ये हो गया। इसके बाद paint bucket tool, foreground में वाइट कलर और सिंपली इसे फिल कर देंगे इस तरीके से।
सिलेक्ट डी सिलेक्ट। मेरे से एक गलती हो गई, मैंने लिप्स का कलर चेंज नहीं करा, और तो मैं यहाँ पे न्यू लेयर क्रिएट करके फिर से लिप्स का सिलेक्शन ले रहा हूँ। आउटलाइन लेयर कहाँ है मेरी, ये रही। और इसलिए मैं कह रहा था आपको कि आप अगर जो लेयर का अगर आप नाम नहीं देंगे तो आप बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे, वो मैं इसीलिए ही कह रहा था। इसके बाद आई थिंक ब्राइटर टोन ये ज़्यादा बेटर है, तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करके कर दूंगा। और सिलेक्ट में जाके इसे वापस से डी सेलेक्ट कर लेंगे। फिर से मैंने गलती कर दी, आ, लिप्स पे जाना है और फिर फिल करना है, और ये हो गया सिलेक्ट डी सेलेक्ट। तो जो यहाँ पे हमारा कलरिंग का पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पे अब देख रहे होंगे कि मतलब ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा। अगर मैं ये वाइट बैकग्राउंड ऑन करके दिखाऊँ तो देखिए बहुत ही सिंपल लग रहा है। अब हम यहाँ पे डिटेलिंग करेंगे। डिटेलिंग के लिए जो हमारी बैकग्राउंड लेयर है इस पर आप डबल क्लिक करके इसे लेयर ज़ीरो में कन्वर्ट कर लीजिए और इसकी एक कॉपी बना लीजिएगा कंट्रोल प्लस जे दबा के। कॉपी को हम नाम दे देते हैं डिटेल्स। इसके बाद मैं इसे सबसे ऊपर रखूँगा, जितनी भी मेरी लेयर है उनमें सबसे ऊपर। उसके बाद आ, मेरे को इसे डिसैचुरेट करना पड़ेगा। आई मीन डिसैचुरेट से मतलब है मतलब इसे ब्लैक एंड वाइट करना पड़ेगा। इसके लिए मैं इमेज में जाऊंगा, एडजस्टमेंट पे जाऊंगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है डिसैचुरेट। इसकी जो शॉर्टकट की है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, shift plus control plus U, simply इस पर क्लिक कर दीजिए तो देखिए डिसैचुरेट हो जाएगी। इसके बाद जो इसका मोड है आप इसे नॉर्मल से मल्टीप्लाई पे कर लीजिएगा इस तरीके से। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन फ़िल्टर में जा, इसके बाद आपको फ़िल्टर पे जाना है। फ़िल्टर में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है फ़िल्टर फ़िल्टर गैलरी का, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके आगे कुछ इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। जब ये ओपन हो जाए आपको यहाँ पे आर्टिस्टिक का ऑप्शन मिल जाता है। आपको इसमें सेकंड ऑप्शन चूज़ करना है कटआउट, और जो नंबर है आप वो देख सकते हैं। आप इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं अपनी फ़ोटो के हिसाब से। जैसे मैं आई थिंक इसे फोर पे रखूँगा, ये फाइव पे और थ्री, ये मेरे नंबर मैंने इसे five four sorry four five three पे रखा है। आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आपको सही लगे। आई थिंक हाँ सही लग रहा है। इसके बाद मैं सिंपली ओके पे क्लिक करूँगा।
ये देखिए इसने ये अप्लाई कर दिया, देखिए। अब इसके बाद आप इसकी ओपेसिटी चाहे तो कम कर सकते हैं, लाइक इतनी, आई थिंक ये बेटर है। अब इसके बाद अगर आपको जो हेयर वगैरह हैं इनके कलर चेंज करने हैं या फेस का कलर चेंज करना है तो इसके लिए आप सिंपली यहाँ से हेयर वाली जो लेयर है उस पर क्लिक करेंगे। जैसे आपको अगर हेयर का कलर चेंज करना है तो हेयर वाले पे जाएंगे और यहाँ पे आपको इमेज में जाना है, एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ह्यू सैचुरेशन का ऑप्शन मिलता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपने हिसाब से जैसा भी आपको सही लगे आप उस हिसाब से अपनी जो फ़ोटो है उसे एडजस्ट कर सकते हैं। ये मुझे अब सही लग रहे हैं बाल, इस पर मैं ओके क्लिक करूँगा। अब मैं स्किन का कलर थोड़ा सा ठीक करूँगा, इसके लिए मैं स्किन वाले पे लेयर पे क्लिक करूँगा, इमेज में जाऊँगा, एडजस्टमेंट और ह्यू सैचुरेशन और सिंपली यहाँ से फिर इसे एडजस्ट करूँगा। आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आपको सही लगे। मैं आपको बस बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। उप्स, बड़ा गंदा लग रहा है, ये बेटर है, आई थिंक ये बेटर है। आ, मैं सिंपली ओके पे क्लिक करूँगा। लिप्स का कलर भी चलिए थोड़ा सा हम चेंज करते हैं, आ, थोड़ा डल सा लग रहा है ये। सैचुरेशन ये बेटर है, ओके पे क्लिक करूँगा। आप चाहें तो आई का कलर भी चेंज कर सकते हैं, सिंपली इस इमेज एडजस्टमेंट फिर सैचुरेशंस, और यहाँ से आप अगर मैं जूम करूँ तो देखिए आपको फ़र्क दिख रहा होगा। आई थिंक ये बेटर लग रहा है, तो मैं सिंपली ओके पे क्लिक कर दूँगा। इसके बाद जब आप ये एडजस्टमेंट कर लें, आप सिंपली यहाँ पे जो डिटेल वाली लेयर है, सॉरी जो आउटलाइन वाली लेयर है, इस पर क्लिक करिए, मैजिक वॉन्ड टूल लीजिए और बाहर कहीं पे भी आप क्लिक कर दीजिए सिंपल इस तरीके से, ये ऑटोमेटिकली एक सिलेक्शन बना लेगा। सिलेक्शन बनाने के बाद आप वापसी अपनी डिटेल वाली लेयर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप ऐड मास्क का एक आपको ऑप्शन मिल जाता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और उसका मास्क बना, उप्स, ये जो हम चाह रहे थे उसका उल्टा हो गया, कोई नहीं, आप कंट्रोल प्लस आई दबाएंगे ये इन्वर्स हो जाएगा इस तरीके से।
इसके बाद जो आपकी जो लेयर ज़ीरो आप इसे सिंपली ऑफ कर दीजिए, तो ये कुछ इस तरह दिखेगा। और जो हमारी बैकग्राउंड लेयर है वो ओपन कर देते हैं हम, सॉरी जो लेयर वन हमने बनाई थी, तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। आप इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आपको सही लगे। तो जो हमारा cartoon effect है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमारी जो लेटेस्ट आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको जल्द से जल्द मिलती रहें। और इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी सवाल है तो आप मुझसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उनका आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। अब आपसे हमारी मुलाकात होगी हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, घर पे रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा।